हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं sarveshwar foods के बारे में। इस स्टॉक की बात करें, लगातार इसमें अच्छा सा तेजी आता हुआ देखने को मिल रहा था, लेकिन दोस्तों अब के टाइम पे स्टॉक के अंदर लगातार लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है और ये लोअर सर्किट कब तक जारी रह सकता है और आगे आने वाले दिनों में दोस्तों स्टॉक के अंदर क्या कुछ देखने को मिल सकता है, क्या नीचे अभी के टाइम पे स्टॉक के अंदर खरीदारी कर सकते हैं या फिर टॉप लेवल से जिन लोगों ने खरीदारी की है उन्हें क्या करना चाहिए, तो आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और उसी के साथ ही अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल ऑप्शन जरूर हिट कर लीजिएगा और उसी के साथ ही वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर दोस्तों पिछले एक महीने की बात करें स्टॉक के अंदर थोड़ा सा गिरावट हुआ है, लेकिन स्टॉक ने बहुत ही अच्छा सा रिटर्न बना के दिया है। पिछले छः महीने की बात करें तो स्टॉक ने नीचे के लेवल से यहाँ तक लेकर बहुत ही अच्छा सा रिटर्न दिया है 200% के आसपास। लेकिन यहाँ पर आपको बताया था दोस्तों स्टॉक के अंदर जो है ना, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोन है इसी लेवल के ऊपर। इसी लेवल से स्टॉक जब ब्रेकआउट करेगा फिर उसके बाद इसमें तेजी आता हुआ देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर ब्रेकआउट फेल हुआ दोस्तों, पिछले एक साल के अंदर आप देखिएगा यहाँ पर स्टॉक ने ब्रेकआउट फेल हुआ स्टॉक के अंदर, जिसके चलते यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया है। जब इस स्टॉक को, जब इस स्टॉक ने रेजिस्टेंस ब्रेक करके फिर उसके बाद ब्रेकआउट लेगा, फिर उसके बाद स्टॉक के अंदर हमें अच्छा सा तेजी आता हुआ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा दोस्तों स्टॉक फंडामेंटली बहुत ही अच्छा सा देखने को मिल रहा है क्योंकि इसका फाइनेंशियल ग्रोथ बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस का रिजल्ट अच्छा है, ईयर ऑन ईयर बेसिस का रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है। और फिलहाल के टाइम पे दोस्तों स्टॉक के अंदर अगर बात करें तो जिस तरह इसमें गिरावट आ रहा है तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग इसमें देखने को मिल सकता है। थर्टीन का लेवल जो है दोस्तों स्टॉक के अंदर का अच्छा सा सपोर्ट जोन हमें देखने को मिल रहा है। जैसे कि यहाँ पर स्टॉक ने ये जो रैली बनाया है थोड़ा बहुत इसमें करेक्शन भी हुआ है और ये करेक्शन दोस्तों दस परसेंट तक आता है। तो यहाँ पर दोस्तों गिरावट आ चुका है और रेजिस्टेंस फेस किया है। तो नीचे के लेवल से जिन लोगों ने खरीदारी किए हैं वो तो आगे ऊपर भागने के बाद प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और प्रॉफिट बुकिंग होगा तो स्टॉक नीचे गिरेगा। स्टॉक फाइव परसेंट के अपर सर्किट के साथ भागा था और प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद फाइव परसेंट के लोअर सर्किट के साथ ही नीचे आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों बात करें इसके फंडामेंटल की, तो फंडामेंटली आप देखिएगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में इसका रिजल्ट बढ़ता हुआ हमें देखने को मिलेगा। इसी क्वार्टर के अंदर कंपनी ने बहुत ही अच्छा सा सेल्स किया है, यहाँ पर सेल्स इंक्रीजमेंट हुआ है दोस्तों और उसी के साथ ही प्रॉफिट पर भी ठीक ठाक हमें देखने को मिल रहा है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस का रिजल्ट जो है वो ठीक ठाक है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस की अगर बात करें तो पहले कंपनी को आप देख सकते हैं 2015 के ईयर में कंपनी लगभग ढाई सौ करोड़ के आसपास सेल्स करता था और अब इनका सेल्स बहुत ही अच्छा सा बढ़ चुका है। और उसी के साथ ही प्रॉफिट पर भी आप देखिएगा, पहले कंपनी जो भी प्रॉफिट कर रहा था और अभी के टाइम पे भी अच्छा सा प्रॉफिट कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों स्टॉक कहीं ना कहीं फंडामेंटली जो पहले वीक था, लेकिन अब दोस्तों यहाँ पर फाइनेंशियली ग्रोथ में और यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न पर भी ठीक ठाक हमें देखने को मिल रहा है। तो इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड आप कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल के टाइम पर अगर बात करें, पहले भी आपको बताया था स्टॉक के अंदर आगे जो है रेजिस्टेंस जोन है, रेजिस्टेंस जोन के ऊपर स्टॉक रेजिस्टेंस फेस करेगा, फिर उसके बाद ही इसमें गिरावट आ सकता है। तो यहाँ पर अगर बात करें दोस्तों, आप देख सकते हैं फिफ्टी डे मूविंग एवरेज से स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा रनअप दिखा चुका है और पी के मामले में भी थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो चुका है। तो इसके चलते बहुत सारे स्टॉक के अंदर हमें अभी के टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक के अंदर जो गिरावट होगा तो थर्टीन के ऊपर एक अच्छा सा सपोर्ट जोन है और उसके बाद ट्वेल्व के ऊपर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन है और उससे स्टॉक अगर ज़्यादा नीचे गिरता है तो फिफ्टी डे मूविंग एवरेज एक अच्छा सा सपोर्ट की तरह काम करेगा, क्योंकि जब भी पहले जब भी पहले फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के आसपास स्टॉक मिला है उसके बाद एक अच्छा सा खरीदारी इसमें देखने को मिला है। तो आप कंसिडर कर सकते हैं एज ए लॉन्ग टर्म के लिए और साथ ही साथ शॉर्ट टर्म के लिए भी आप टारगेट ले सकते हैं इसी लेवल के ऊपर। और जिन लोगों ने टॉप लेवल पर खरीदारी किए हैं, थोड़ा सा आपको मैं बोला था पहले भी, आपको थोड़ा सा इसी लेवल के ऊपर कॉन्शियस होना हो, हो जाना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पर खरीदारी करना मतलब दोस्तों थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। तो जिन लोगों ने खरीदारी किया है उनको मैं कहना चाहूँगा दोस्तों आप होल्ड करके चले और स्टॉक को एवरेज के लिए एक्यूमुलेट के लिए यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट के लिए आ सकते हैं। और साथ में अगर वॉल्यूम की बात करें तो आप वॉल्यूम पे देखिएगा, यहाँ पर वॉल्यूम में भी थोड़ा सा डिक्रीजमेंट हो चुका है। यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों, पहले तीन करोड़ के आसपास हमें वॉल्यूम आता हुआ देखने को मिल रहा था, फिर एक, एक करोड़ हुआ, फिर सिक्सटी फाइव लाख और आज के दिन पे भी सिक्सटी फाइव लाख का वॉल्यूम क्रिएट हुआ है। और डिलीवरी परसेंटेज दोस्तों हमें ठीक ठाक देखने को मिल रहा है और आगे आने वाले दिनों में दोस्तों स्टॉक नीचे गिरने के बाद फिफ्टी डे मूविंग एवरेज से रिवर्सल ले सकता है। तो इसे आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं और फ्रेश एंट्री के लिए फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही और इस स्टॉक के बारे में आपकी क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन पर आप लिखिएगा। तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।